हेलो क्लास एर्थ बिटा चाप्टर नमबर 13 डाटा हैंडलिंग टोड़ी वी आर स्टार्टिंग पार्ट वन की इस वीडियो में एक्सरसाइज 13a के आज हम कोशन करने वाले हैं आई होप आप इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीक से देखेंगे हरे कोशन को स्टेप बाई स्टेप सुमझेंगे अगर किसे भी कोशन में आपको कोई प्राब्लम आती है तो बिटा वर्ट साग पर हमें मैसेज कर दीजिएगा तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आ फ्रChristian 7 का मदल्ला होता है कौन सा नंबर हमारा कितनी बाराया है फ्रिक्वेंसी इसको कहते है तो यहाँ पर सबसे पहले आपास जो नंबर है देखे हम start करते हैं सबसे smallest number से सबसे smallest number हमारा पर 2 है और सबसे greater number यहां check करते हैं तो इस सबसे greater number हमारा 7 है तो हम एक table बनाते हैं इस type से तो यहां देख लिएगा हमने आपको यह table बना कर दिखाए गई है तो यह मैंने आपके लिए table बना दिये है number लिए एक उपर लिख दिये है number और नीचे लिख दिया है frequency तो यहाँ पर जो number हमें given है इस data में वो लिख लिख लिए है two three four five six और seven यह numbers दिये गए है अब यह number कितनी कितनी बार आए है यह counting करके हमने यहाँ पर लिख दिया है तो यह frequency टेबल बन जाती है जैसे मालीज यह टू तो दीखे टू मैं ऐसे आपको round करके जाहता हूं one ठीक है two clear इसके बाद three four five ठीक है यहाँ पर हमारे two आए हुए है ठीक है मैं आ five आप यहाँ पर देख पा रहे है ठीक है तो जितनी बार जो number आया होगा वो हम write कर देंगे तो हमने two की frequency लिखती है five इसी तरह से जब three को हम देखते हैं तो three हमारे पास one ठीक है one two clear और एक बार यह रहा three तो यहाँ पर three कितनी बार है three times है तो हमने three लिख दिया है इसी तर four को हम count करेंगे four को count करते है one two three four four हमारा four times है four हमने write कर दिया इसी तरह five three times होगा ठीक है five three times है six two times है और seven three times है तो यहाँ पर हम केवल counting करके लिख देते हैं इसी तरह से हमारा बी पार बी पार बी इसी तरह है सबसे least हमारे जो number है 12 है सबसे greater वाला 17 है इसमें आप चेक करें फिर्ट एधार पर यहां दिया हुआ तो यहां पर 12 कितनी फ्रायों यहां और 12 यहां पर हैं ऐसा थैते हैं हमारा four times वाल तो one तकर पार तो इससे हैं मेरे ने लाइन कर रा हमक ano इससे आपको पता रहे है कि मैंने यहां पर उप है किटनी हो गया four times हो गया 13 four times हो गया इसी तरह 14 को इतो 40 होर्ट हमारे पास कहा है देस वन ऐड़ा देस वन hon थिक है देस वन डिस वन कि इस वहार है four times है इसी तरह counting करते चले जाएगा numbers को लिखते चले जाएगा और आपका frequency table बन जाएगा तो question number 1 का A part और B part दोनों हमारे complete हो जाते हैं ठीक है चलिए question number 2 देखते है question number 2 में यहाँ पर आपके पास question दिया है this one चलिए reading करते है the value of pi यह pi है आपको पास यहाँ लिखा हुआ इस तरह से pi up to 50 decimal places is given below जो pi की value होती है 50 decimal place तक वो आपको यह दे रखी है ठीक है इसको थोड़ाँ में जूम करके आपके लिखा देता हूँ देखिए ठीक है यहाँ पर यह digit दे रखी है 3.1459265358979323846264 238327950 28841971 69399375 यह आपके पास दिया गया अब आपको करना क्या है write the frequencies आपको frequencies लिखनी है किसकी और the falling digit यह आपको जो दे रखे है part ठीक है देखे मैं इसको थोड़ा close कर देता हूँ देखे यह जो आपको a, b, c, d, e, f पार दे रखे है इनकी आपको frequency लिखनी है decimal part के अंदर decimal part का मतलब this one three point something के बाद जो लिखा हुआ है यानि one से starter, zero से finish है तो यहाँ पर आपको इनकी frequency निकालने है frequency का मतलब क्या बताया था मैंने आपको मैंने बताया था बेटा कि जो number जितनी बार आता है वो frequency के लाती है इस match takia मैं आपको round करके दिखा देता हूं 1, 2 आपके पास यह रहा clear है, इसके बाद हम फिट 2 देखते है 2 यहाँ पर भी है 1, 2 हमआरे पास यह रहा 2 हमआरे पास यह रहा 2 हमआरे पास यह रहा और हमआरे पास कहीं भी 2 नहीं तो 1, 2, 3, 4, 5 तो 2 हमारा 5 times हो गया इसी तरह से हमें किसको देखना है 3 को देखना है ठीक है 3 देखिएगा 3 हमारे पास this one एक time हो गया 1 time 2 time ठीक है 3 time 4 time 5 time ठीक है और देखा आपने 6 time और यहाँ पर 7 time ठीक है इस तरह से तो यह आप count करते चले जाएंगे कितनी बारा है तो यहाँ पर 8 time 8 बार यहाँ पर दियागा है 3 तो यहाँ पर मैंने सभी आपको answer निकाल के दिखा दिया है 2 आपका 5 time है 3 आपका जो है वो 8 time है 5 आपका 5 time है इसी तरह से 6 आपका 4 times है 9 8 times है और 1 5 times है ठीक है तो यह मैंने आपको इसका answer यहाँ पर बता दिया है counting करना भी बता दिया है मैंने किस तरह count करके लिखेंगे चले question number 3 देखते है question number 3 में हमें given है the weight in kilogram weight दिया गया kilogram है कितने person का 30 person का are given below तो यहाँ पर हमें 44, 49, 54, 44 इस तरह करके up to 44 यह 30% के आपको kg में weight दे दिया है आप से क्या पूछा है यहाँ पर सबसे पहले आप सको कहा गया है कि prepare a frequency table for the above data यह जो data दिया गया है इसके लिए frequency table निका बनानी है और इन question के answer देना है जो यहाँ पर a, b, c, d part में दिये गए तो सबसे पहले frequency के लिए मैंने आपको बताया था आप सबसे छोटा, सबसे बड़ा देख लो सबसे छोटा हमारे पास जो weight है वो 44 है और सबसे बड़ा हमारे पास जो यहाँ पर है वो 70 है देख पा रहे है तो हमने क्या क्या सबसे टेबल बनाने के लिए weight और frequency लिख लेते हैं ठीक है तो वो हमने यहाँ पर लिख दिया है और जैसे counting करना मैंने आपको बताया था बिल्कुल सबसे तरह काउंट करेंगी तो एक तरफ weight होगी है एक तरफ frequency होगी 44, 49, 55, 60, 64, 68 और 70 यह हमने weight लिख लिए है 44, 7 times आया है तो यहाँ लिख दिया count करके ठीक है देख लिजी मैं आप फिर से बता रहा हूँ count करना का तरीका एक बार यह हो गया यह दोसरी बार हो गया यह तीसरी बार हो गया है ठीक है फिर आप देखिए कहाँ पर है 44 इसके बाद कहा है फिर यह रहा आप इस तरह से count करते चले यह कहाँ कहाँ है pencil का use कीजिएगा और आपको पता लग जाएगा तो कितने बार हो गया ठीक है 3, 3, 6 और 1, 7 7 बार हो गया देखो यहाँ पर 7 बार है ठीक है इसी तरह से 49 को count करके 8 लिख देंगे 48 कितनी बार है 8 बार होगा 55 5 बार है 62 बार है 64 4 टाइमस है 68 3 टाइमस है और 71 टाइमस है ठीक है 70 के अवल देखो यहाँ पर है और कहीं पर 70 नहीं है तो 1 टाइमस हो गया यानि count करके मैंने आपको बता दिया लिख वेट कोन सा है this one 44 सबसे लिख है तो यह आंसर हो गया एका 44 B पर्सन है how many person have the least weight कितने पर्सन का लिख यानि सबसे कम weight है वो कितने है frequency के उक्कर यानि 7 तो यह आपको B पर्सन हो गया 7 clear how many person have the maximum weight maximum weight यानि 70 70 कितने पर्सन का है one person का तो यह देखो C का part C का जो answer है one हो गया और इसी तरह से D part में पूछा गया है which weight do the maximum number of the person have ठीक है तो सबसे ज़्यादा जो person है वो किस weight के है वो देखो यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा जो frequency किसकी 8 यानि 8 person ऐसे हैं 8 person ऐसे हैं का weight 49 है तो यहाँ पर answer हो गया 49 clear तो बहुत easy question था इसी तरह से आपको question कर लेने हैं ठीक है चलिए next question की तरफ चलते हैं चलिए आ गया है हम question number 4 पर और यहाँ पर question को reading कर लेते हैं for each set of data make up a tally table tally का मतलब होता है counting के लिए कि हमारा कौन सा number कितनी बार आया है frequency को tally करना यानि check करके table बना लेना using the groupings suggested जो grouping आपको दी गई है यहाँ पर grouping का मतलब होता है कितने number से कितने number की बीच में हमारा कौन सा mark जो number दिया गया वो number आ रहा है suggested and complete the frequency column frequency column को हमें complete करना है तो देखो यहाँ पर मैं इसको सबसे पहले आपको zoom करके दिखा देता हूँ कि क्या हमें दिया गया है तो यहाँ पर the number of tomatoes picked from tomato plant tomato plant से हमने जो tomato लिये थे उसका data यह दे रखा देखो इतना ठीक है यह data वो है जितने हमने tomato लिये हैं plant से और grouping इन्होंने क्या दिये देखो यह दिया है 0 से 4 4 से 9 0 से 4 5 से 9 10 से 14 14 से लेकर 19 यह क्या होता है यह grouping कहला दिया यह यह दिया हमने एक तरह से इनका group बना लिया numbers का कि इतने numbers के बीच में कितने numbers आने वाले हैं ठीक है तो यहाँ पर हम इनकी counting करेंगे किस तरह से करेंगे चलिए यह मैं आपको बताऊंगा इसी तरह B part भी hand to hand मैं आपको बता देता हूँ question पढ़ लेते हैं B part का भी दोनों का solution एक साथ बता दूँगा the number of books of 18 shelves 18 shelves में कितनी books रख्य हुई है वो college की library में तो वो आपको data दिये गया यह रहा ठीक है suggested grouping आपको दीए है 21 से 25 26 से 30 31 से 35 36 से 40 इस तरह से grouping है तो आपको किस तरह से करना चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इसमें सबसे छोटा number देखते हैं A part करना है न तो सबसे छोटा number हमारा आगर हमें suggested देखना है grouping को लेते हुए तो 0 से 4 वाले जब हम लिखेंगे तो एक तरफ पहले सबसे पहले मैं आपको format बता देता हूँ तो format यह होता है कि एक तरफ तो हमारे पास यह जो grouping दिये है तो grouping लिखी जाती है तीक है तो तो तीक है तैली क्या होता है हम यहाँ देखेंगे कि 5 से 9 की बीच में कितने number आ रहे हैं उतने हम यहाँ पे यह बार लगा देते हैं इनको बार बोलते हैं तीक है यह जो हमने लगाए हैं निशान इनको बार बोलते हैं फाइव बार होने पर इसकी आप रूल समझे लिएगा जहां फाइव बार हो जाते हैं उसको एक दिर्शा कट कर देजेगा तो वन टू थरी फोर तो यह सो जाँगे फोर को आप ऐसा दिर्शा कट कर देजेगे जिससे यह फाइव की कांटिंग हमें आसानी हो जाएगी तो इसलिए सबसे पहले चलिए मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर सबसे पहले हमारे गृपिंग थी जीरू से फोर की बीच में देखेगा कि यांतर है 44 का अन्तर है 5 से लेकर 9 9 के बाद क्या था 10 तैन के बाद 10 से 14 14 कि बाद क्याता है 15 15 14 छों इस तरह करके यह गूर्पिंग रख लेंगे अब हम इनको नंबर को काउंट करेंगे तो सब्से पहले हमारा फाइव तुझनाइन कितने नंबर थाहँ मैं इसको आपको तोड़ा जूम कर देता हूं, फाइब से नाइन के बीच में नमबर देखो? आपका। दूसरी में हमारे पास नहीं है और थर्ड रो में भी हमारे पास कुछ नहीं तो एक 7 नमबर आया तो देखो यहाँ पर तो 5 से 9 के बीच में हमारा एक ही नमबर था तो उसका हमने एक डैश लगा दिया और उतनी ही फ्रिक्वेंसी हो जाएगी कितनी 1 ठीक है अब यहाँ देखेंगे 10 से लेकर 14 के बीच में 10 से लेकर 14 के बीच में कौन सा नमबर है 10 से 14 फिले फर्स्ट लाइन को देखो 10 से लेकर 14 7 को नहीं लेना 10 से उपर 14 से नीचे ठीक है तो आपको कहां मिलेगा वह नमबर देखो यह रहा 11 10 से उपर और 14 से नीचे तो यह हो गया हमरे पास एक यह नमबर है तो वो हमने लिख दिया 10 से लेकर 14 तक एक नमबर है तो एक बार लगा दिया और उसकी frequency एक लिख दिया इसी तरह से हमको क्या देखना है 15 से लेकर 19 15 से 19 तक कितने नमबर है तो देखो 15 से लेकर 19 तक के 15 से लेकर 19 तक एक नमबर यह रहा 15 से 19 के बीच में यह भी आएगा ठीक है और 15 से लेकर 19 की बीच में यह आएगा ठीक है और यह आएगा इस तरह करके आप 15 से 19 की बीच में नमबर निकाल लिजेगा ठीक है और देखिए कहां कहां है 15 से लेकर 19 तक के नमबर ठीक है तो यह सब नमबर आ जाएंगे 15 से लेकर 19 के बीच में इनको आप count कर लीजेगा ठीक है और कहां पर है यह हो गया ठीक है 15 से लेकर 19 के बीच में यह हो गया 15 से लेकर 19 के बीच में this one this one इस तरह करके हम counting कर लेंगे ठी है आप यहां पर आपके पास आ जाएगा कितने नमबर थे शिक्स नमबर थे तो तो 1, 2, 3, 4, 1, 1 करके नंबर लगाएंगे पाच वे काट देंगे और 6 हमना अलग लगा दिया तो कितने नंबर हो जाएंगे 6 हो जाएंगे तो यहाँ पर 6 हो गए इसी तरह से हमको क्या करना है इसी तरह से हमको 20 से लेकर 24 की बीच में नंबर देखने है तो 20 से 24 की बीच में नंबर आप काउंट करेंगे 20 से बड़ा और 24 से छोटा तो यह आपके पास एक नंबर यह रहा ठीक है 20 से बड़ा तो 20 भी इस में आ जाएगा ठीक है और 21 आ जाएगा ठीक है और कितने आ जाएंगे 24 आ जाएगा ठीक है यह आ गया कितने और भी है चेक लिजिएगा 20 से 24 के बीच में यह रहा कितने हो गए 6 हो गए ठीक है तो यहाँ पर 6 लिख दिया तो यहाँ पर आप देखिए 20 से 24 के बीच में 6 तो मार्क से लग जाएंगे और 6 यहाँ पर फ्रिक्वेंसी रेट कर देगे इसी तरह से 25 से 29 के बीच में 5 नमबर हो जाएंगे 30 से 34 के बीच में 5 नमबर हो जाएंगे तो यह हमारे पास इस तरह से फ्रिक्वेंसी टेबल आ जाएगी ठीक है बी पार्ट में क्या करना है बी पार्ट भी सेम बिल्कुल इसी तरह से है आपको सेजेस्टेट जो गुरूप में 21 से 25 26 से 344 का गैप है उस तरह से आप बना लिजेगा तो यहां पर मैंने यह बना कर दिखाए गई आपको 26 से 30 31 से 35 30 से 40 और 41 से 45 और 44 की बीच में गैप है और 21 एक बता रहा हूं आपको बाकी पार्ट आप काउंट कर लिजेगा 26 से 30 की बीच में कितने माक्स हैं दोको हमने यहां 5 लगा है न 5 ही होने चाहिए 5 बार लगा रखें और यहां पर फ्रिक्वेंसी 5 लिग रखें तो तीक है 5 26 से 30 की बीच में 26 से 30 की बीच में 26 से बड़ा होने चाहिए और 30 से छोटा होने चाहिए 26 भी इसी में आएगा तो 26 27 ठीक है 29 ठीक है और देखेगा 20 वाले कितने हैं यहां पर आगए कितने आपके पास यह आ चुके हैं ठीक है कितने नमबर आगए हैं 1 2 3 4 ठीक है 5 तो यह आ गए हैं आपके पास तो ठीक है तो यह देखी यहां पर कितने नमबर थे 5 थे तो मैंने यहां पर क्या किया 5 लिख दिया इससी तरह से आप काउंट कर लिजिएगा इसमें 31 से लेकर 35 तक 4 आएंगे उसको लिख देंगे आप 31 से लेकर 40 तक एक-एक नमबर को लिखते ले जाएएगा और काउंट कर लीजिएगा यह 5 है तो 5 लिख देंगे 41 से 45 के बीच में कितने नमबर आएंगे 4 आएंगे तो 4 लिख देंगे तो यह हमारी टेबल बन जाती है सिर्फ करना कि आपको नमबर लेखने हैं कि 26 के बीच में 30 कि 26 और 30 के बीच में कितने नमबर आ रहे हैं तो वह आप काउंट करेंगे यहां से यह आपको डाटा दिया हुआ है ठीक है बस यह आपका अंसर बन जाता है कोश्चन पर 4 हमारा कंप्लेट हो गया है अब कोश्चन नमबर हम चलते हैं 5 की तरफ कोश्चन पर 5 में क्या गया है The following are the monthly rent monthly rent है in rupees 30 shops 30 shops में से हमें क्या मिला यह rent मिला ठीक है तो यह rent का data आपको दिया गया है using the class interval of equal width in which one class being 40 से लेके 50 तक यह आपको group दिया गया इस तरह को group लगाना है constructive frequency table तो सबसे पहले छोटा देखो सबसे छोटा हमारे पास number कौन सा है अब सबसे छोटे हमारे जो number आ सकते हैं वह 37 है ठीक है 38 है तो ये किसकी बीच मा रहे है 30 से लेकर 40 की बीच में तो हमें कौन सा लेना है 30 से 40 40 से 50 ठीक है 50 से 60 ऐसे grouping ले लिए तो देखो grouping हमने यहापे ले लिए यह हमारी grouping हो जाएगी इनकी बीच में कित्ते कित्ते नंबर हैं वो आप count करके लिख दो जैसे 30 से 40 की बीच में 30 से 40 की बीच में देखो 30 से 40 की बीच में 37 आता है ये 37 हो गया clear है उसके बाद आप 36 है ठीक है इसके बाद 39 है ठीक है इसके बाद 38 है तो इस तरह से आप counting कर लिजिएगा 31 है कितने नंबर होगे 123456 तो देखो हमने या पर लिख दिया 6 ठीक है इसी तरह से आप 40 से लेकर 50 की बीच में जब count करेंगे तो 8 number आएंगे 50 से 60 की बीच में कितने number आते हैं इस message check करेंगे कितने number ऐसे हैं जो 50 से 60 की बीच मा रहे हैं वो 3 होंगे 60 से 70 की बीच में 4 होंगे 70 से 80 की बीच में 6 होंगे और 80 से 90 की बीच में 3 होंगे तो यह आप इस table के according कर लिजिएगा ठीक है question number 5 भी हमारा complete हो गया है किसी भी question पर problem हो बिटा वार्ट से group पर message कर देना आप ठीक है दो बारे से आपको बता देंगे तो चलिए strength यहाँ पर आज की वीडियो का last question है इस exercise को यहाँ पर हम complete कर लेंगे इस question को करने के बाद question number 6 को चलिए reading करते हैं construct a frequency table आपको एक frequency table construct करना है for the following marks obtained by 45 strengths जो 45 strengths ने marks यहाँ पर obtained किये है using equal class interval equal class interval लेना है यानि जो हम यहाँ पर grouping लेंगे उनके बीच में जो है difference same होगा और यहाँ पर उन्होंने suggested में दिया गया है 16 to 24, 16 से लेकर 24 की हमें grouping लिनी है और उसमें 24 के include नहीं करना है ठीक है चलिए तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करना वाले हैं देखे यह हमें data दे रखा है इस data को बहुत अच्छे से देखेंगे कौन कौन से number दिये गए हैं सबसे छोटे से हम start करेंगे तो 0 से 8 ठीक है 8 से 16 हमने यहाँ पर देख लिजिए जैसे यहाँ पर 16 से लेकर 24 है तो इसकी बीच में कितना gap है 8 का 24 माइनस 16 8 का gap है ठीक है तो 8 के gap वाली हम एक grouping बनाएंगे सबसे small जो number है हमारा देखेंगे यहाँ पर small number हमारा सबसे छोटा क तो यह बहुत छोटे number है ठीक है तो यहाँ पर हमें जो मिलेगी grouping सबसे पहली 0 to 8 मिलेगी 0 to 8 ठीक है तो इसमें हम 8 को include नहीं करेंगे 0 से 8 में ठीक है हम फिर क्या करेंगे 8 से 16 वाले में अगर हमारा पर 8 होगा तो 8 को हम 8 to 16 में count करेंगे ठीक है तो इसमें आपको धियान रखना है जैसे 0 to 8 लिखाव है तो यह lower limit होती है ठीक है यह upper limit होती है ठीक है रिट सइड़ वाली upper limit और यह lower left वाली ठीक है तो जो number है आप हमेशा lower वाली में count करोगे ठीक है अपर वाली में नहीं करोगे ठीक है तो इसी तरह से देखेंगे तो 0 से 8 के बीच में हमारे पास दो number है ठीक है तो 0 से 8 की बीच में एक तो हमरे पास 6 number हो गया और एक हो गया 7 ठीक है दो number हो जाएंगे ऐसी 8 से लेकर 16 अब 8 से 16 में कौन से marks आएंगे 8 को भी include करेंगे लेकिन 16 को नहीं करेंगे ठीक है तो यहाँ पर देखो यहाँ पर आपके पास एक तो 8 हो गया clear हो गया इसी तरह से आपको 8 से बड़ा लेना है और 15 तक लेंगे ना कि 16 तक तो 8 से लेकर 15 तक के आपके marks आपके देखो यह रहे 12 हो गया 8 हो गया ठीक है इसके बाद आप देखते चलिएगा कौन कौन से इसमें आ रहे हैं हमारे 15 तक तो 15 लेंगे 16 ही लेंगे ठीक है इस बाद को ध्यान रखना 15 हो गया ठीक है इसके बाद और देखिएगा यहाँ पर कौन कौन से हमारे पास बनते हैं 8 से लेकर 16 के बीच में 12 हो गया ठीक है इसी तरह से हमारा 13 हो गया ठीक है एक marks और है कहीं पर देखिएगा ठीक है तो जह नंबर आप ले लेंगे तो आपके पास टोटल काउंटिंग इस तरह से आप जब यहां काउंटिंग करेंगे तो आपके पास नंबर कितने आएंगे लिखा है तो 24 अकर मार्क हमें दिया गया है तो वह वहां पर 24 से 32 के बीच में आएगा तो वह 7 हो जाएंगे ऐसे यहां पर 32 से 40 के बीच में 7 हमारे पास हैं उसके बाद 40 से लिए 40 तक 8 हैं यह सब आप कांटिंग करके लिख जाएंगे और यह हमारा इस तरह से कोश्चन पर 6 अब आज में आइक्स भी कंप्लेट हो जाएगा तो यह एक साइज हमने आज कंप्लेट कर लिए अगर आपको किसी प्रॉब्लम है तो वांट्सक रूपर हमें मैसेज करके आप पूछी लिए गा तो और इन सभी क्वेंश्चन को बिटा नेट अन के लिन आप अपनी नोड झाल झाल